हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपको अपनी गार्डन शॉपिंग दिखाऊँगी जो मैं प्लांट्स की करके लाई हूँ, विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स की। कुछ ऐसे विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जो थोड़ा लेट आते हैं नर्सरी में, उनकी शॉपिंग लाई हूँ आज मैं करके। तो चलिए फिर आपको दिखाती हूँ वो अब। तो चलिए शुरू करती हूँ, आपको सबसे पहले दिखाती हूँ। ये देखिए जरबेरा, ये वाले जो जरबेरा है ना, ये सीजनल वाले जरबेरा होते हैं। ये सारा साल जो है वो बहुत नहीं चलते हैं। कुछ जरबेरा ऐसे होते हैं ना जिनका लंबा स्टॉक होता है। मैं आपको दिखाती हूँ, मेरा पुराना प्लांट जो है वो तो है ऑल सीज़न, सारा साल चलते हैं। ये जिनके स्टॉक छोटे होते हैं ना, देखिए इनके स्टॉक छोटे हैं, इसका थोड़ा सा लंबा है लेकिन इनके स्टॉक छोटे हैं। वो दिखाती हूँ, जो सारा साल रहता है वो वाला दिखाती हूँ। देखिए ये वाला जरबेरा जो होता है ना, जिनके स्टॉक कितने बड़े बड़े होते हैं, ये देखिए ये इसका फ्लावर एक स्पेंट हो गया हुआ है। ये वाले जो होते हैं ना जिनके स्टॉक ऐसे लंबे होते हैं, ये जरबेरा पूरा साल चलता है। तो ये वाले जरबेरा जो हैं वो अलग हैं और वो सीजनल वाले जरबेरा हैं। कोशिश करूँगी, देखूँगी शायद ये भी चल जाएं, लेकिन अभी तक मुझे यही एक्सपीरियंस है कि ये सारा साल नहीं चल पाते हैं। चलिए एक ये लेके आई हूँ, एक ये लेके आई हूँ एंथूरियम। ये इसी में सर्दियों में ही आपको ज़्यादा मिलेगा। एंथूरियम टोटली इंडोर प्लांट है, इसको अपने अराउंड मॉइस्चर पसंद है, इसको मॉइस्चर ट्रे पे रखें, इंडोर में रखें इस प्लांट को। ये धूप में नहीं चलेगा बाहर, चाहे सुबह की धूप हो चाहे शाम की, ये टोटल जो है वो अंदर इंडोर में चलेगा। आपके यहाँ जहाँ छाया रहती है उस जगह चलेगा। ये एंथूरियम है। और ये देखिए, ये मैं जिरेनियम के कुछ शेड्स लाई हूँ। जिरेनियम के तीन चार पौधे मेरे पास पहले भी हैं और अब ये नए लाई हूँ। देखिए ये कलर देख के लाई हूँ, अभी फूल खिले हुए थे, वो पहले वाले पौधों में फूल नहीं थे और अभी भी नहीं है। तो उनमें ये है कि पता नहीं कैसे फ्लावर्स आएंगे, लेकिन इनमें देखिए ये कितने प्यारा कलर है, देखिए ये वाला। और ये पिंक, ये डबल वाले हैं, देखिए इसके फूलों में जो है वो गुथे हुए फूल हैं। देखिए अगर आपको दिख रहे हो तो ये देखिए इसके फूल जो है ना ऐसे गुथे वाले हैं, कई वर्ल हैं इसमें देखिए, है ना। और ये वाला जो है इसमें सिंगल वर्ल है, देखिए। और <coughs> ये वाले भी देखिए <coughs> डबल वाले हैं, एक्सक्यूज़ मी। और ये वाले भी देखिए सिंगल वाले हैं, लेकिन कलर सबके अलग हैं। और एक और दिखाती हूँ आपको, जिरेनियम आईवी। ये वाला जो जिरेनियम है इसमें इसके पत्ते देखिए ये ऐसे एंगुलर से होते हैं, इसमें ऐसे पॉइंटेड एंगल से होते हैं। और ये वाले पत्ते देखिए ऐसे गोल होते हैं बिल्कुल, है ना। इनके पत्तों में ही फ़र्क है। देखिए ये हैंगिंग बास्केट्स में लगने वाला है जिरेनियम आईवी। ये नीचे की तरफ लटकता है ट्रेल जैसे। देखिए आपको ये दिखा रही हूँ ऐसे, इसकी मेरे को हैंगिंग बास्केट्स दिख गई, पौध और दूसरे पौधे नहीं थे, सिर्फ हैंगिंग बास्केट थी, तो मैं इसकी हैंगिंग बास्केट्स ही दो ले आई हूँ। देखिए देखिए ये मुझे 150 की एक हैंगिंग बास्केट पड़ी है, तो मुझे लगा कि इसकी हैंगिंग बास्केट ही ले लेते हैं। जिरेनियम ऐसा पौधा है, देखिए मैं राजस्थान से वीडियो बना रही हूँ, हमारे यहाँ गर्मी में ये पौधे बचते नहीं हैं, बहुत कोशिश करती हूँ मैं, आ, क्योंकि आ, जो जहाँ पेड़ वेड़ होते हैं ना, बड़ा कोई पेड़ हो गार्डन में, वहाँ उसके नीचे रख दो, मॉइस्चर दो, तो शायद बच जाते हैं। मेरे को छत पे आना पड़ता है बार बार, तो मेरे कई बार ये नहीं बचते हैं, पेड़ नहीं है मेरे पास बहुत बड़ा उगा हुआ, तो राजस्थान में ये चल नहीं पाते हैं। बाकी और जगहों पर आप इनको गर्मी में भी बचा सकते हैं जिरेनियम को। जिरेनियम हुआ, डायंथस हुआ, ये गर्मी में बच जाते हैं पौधे। ये देखिए, और एक ये देखिए कितना खूबसूरत सा प्लांट है, साइक्लेमिन का प्लांट। ये प्लांट इटसेल्फ ही कितना खूबसूरत है। इसकी पत्तियां देखिए आप, एक पत्ती को आप देखेंगे कितनी प्यारी शेप है इसकी पत्तियों की। ये देखिए कितनी सुंदर शेप है। और इसमें ऐसे फ्लावर्स आते हैं, वाइट भी होते हैं, ये पिंक भी होते हैं। फ्लावर अभी खिलेंगे इसके, देखिए इसमें कली देख के लाई हूँ मैं। ये भी बिल्कुल छाया में लगने वाला पौधा है। अगर आपके यहाँ धूप बिल्कुल नहीं आती है तो ये बहुत अच्छा पौधा है। और ये एंथूरियम बहुत अच्छा पौधा है। कई लोग पूछते हैं हमारे यहाँ धूप नहीं है, हम कौन से पौधे लगाएं, तो ये पौधे जो हैं वो इनके लिए बहुत अच्छे हैं जिनके यहाँ धूप बिल्कुल नहीं आती है। और एक दिखाती हूँ जो अभी नर्सरीज़ में इस टाइम आया है और मिल रहा होगा, अभी तक नहीं मिला होगा। ये देखिए प्रिमरोज़ या प्रिम्यूला कहते हैं इस प्लांट को। इसमें देखिए यहाँ बीच में से इसमें देखिए वाइट से कुछ फ्लावर का एकदम ऐसे गुच्छा निकलता है, ऐसे फ्लावर्स का गुच्छा निकलता है, इतना बड़ा जितना मैं आपको दिखा रही हूँ, छोटे छोटे फूलों का इतना बड़ा गुच्छा निकलता है और ऐसे लगता है जैसे कोई बुके बनवाया हुआ हो आपने। ये देखिए ये है, बीच में यहाँ से निकलेगा बहुत बड़ा, इतना बड़ा गुच्छा, और वो एक महीना चलता है वो गुच्छा, एक डेढ़ महीना, मतलब सारा सीज़न चल जाता है वो। और ये वाला पौधा जो है ना, इसके भी नीचे जड़ें जो राइजोम से होते हैं वो बच जाते हैं, तो इनको भी अगर आपके यहाँ गर्मी हमारे जैसी नहीं पड़ती है तो आप इनको भी जो गर्मी में है ऊपर से पौधे को बाद में हटा दो तो नीचे वो बच जाता है आपका राइजोम, उसको पड़ा रहने दो गमले में और नेक्स्ट ईयर वो काम आ जाता है। तो ये देखिए ये प्लांट्स हैं, ये देखिए प्रिम्यूला नीचे भी पड़े हुए हैं दो। ये मैं कुछ <laughs> जाती हूँ तो बस दोबारा ले आई हूँ वर्बीना, मेरे पास है वर्बीना पर मुझे कलर अच्छे लगे तो मैं और ले आई हूँ। और ये पिटूनिया ले आती हूँ, कहीं ना कहीं लगा दूँगी इनको हैंगिंग बास्केट्स में। और डेलिया मैं कम ही लाती हूँ, दो डेलिया मैंने बैकयार्ड में लगाए हैं और दो यहाँ छत पे लेके आई हूँ लगाने के लिए। और देखिए ये रेड कलर में है, क्योंकि मुझे यहाँ ऊपर छत पे गमले में लगाने हैं तो थोड़े छोटे पौधे लाई हूँ देखिए मैं।
और अगर आपको ऐसे भी रखना चाहें ना, कुछ चेंज नहीं करना चाहें, ऐसे ये छोटे छोटे कट्टे में लगे हुए जो पौधे आते हैं ना, इसको आप एज सच भी रख सकते हैं, बिना छोड़े छेड़े ये कट्टा भी एज सच आप किसी गमले में खाली में डाल दें और इसको ग्रो करने दें। छेड़े ही नहीं इसके रूट बॉल को तो भी ये अच्छा लग जाता है अगर गमले में लगाना है। और फिर देखिए जो जिन पौधों का मुझे बहुत शौक था, ये देखिए, ये जो है, ये देखिए लियो है ना, सारा जहाँ घूमो बीच में चेकिंग करता रहता है। तो ये देखिए, ये है रेननक्यूलस। रेननक्यूलस के देखिए आपको इस तरह से पत्ते दिखते हैं, इस तरह से गाजर के पत्तों जैसे पत्ते होते हैं या इस तरह के होते हैं, दो तीन तरह के पत्ते वाले आते हैं ये। और इसमें ये नीचे बल्ब्स से होते हैं, इसके छोटे छोटे क्लॉ जैसे बल्ब्स होते हैं, जैसे पक्षी का क्लॉ होता है ना, इस तरह के छोटे छोटे जड़ें कह सकते हैं, बल्ब्स कह सकते हैं, उनसे इनको उगाया जाता है। और जितना हेल्दी और बड़ा बल्ब होगा बस उतने इसमें बस लिमिटेड नंबर ऑफ फ्लावर्स खिलते हैं। एक प्लांट में सात आठ फ्लावर खिलेंगे बस, उसके बाद ये पौधा सूख जाता है। तो ये सबसे लेट आता है ये वाला जो प्लांट है। अभी जो मैंने दिखाए हैं ये बस अभी आए हैं नर्सरीज में, पहले नहीं आए हुए थे। तो देखिए ये मैं छः सात पौधे ये लेके आई हूँ, मेरे बहुत फेवरेट प्लांट है रेननकुलस। ऐसे लगता है जैसे कि ना रोज़ के प्लांट खिले हुए हों फ्लावर्स आपके गार्डन में। एक मुझे ये रेन लिली अभी मिला है, फिर नर्सरी में दिख गया मुझे, ये अच्छा लगा मुझे रेन लिली। ये वाले जो एस टाइप की रेन लिली है ना, बहुत नंबर में खिलते हैं। इसके बल्ब्स नीचे से बहुत जल्दी मल्टीप्लाई होते हैं, इसको गमले में लगा दूंगी तो। और एक ये लेके आई हूँ कलांचो, और आपको दिखाती हूँ एक ये लेके आई हूँ, मुझे एक गमला और लगाना था, इसका डॉग फ्लावर है ये देखिए। और आपको कलांचो दिखाती हूँ, देसी वाले कलांचो देखिए मैंने ये कटिंग से लगाए हुए हैं, देखिए ये। और ये पिछले साल के मेरे ये सारे कलांचो हैं। एक पौधा लाई थी मैं देसी वाला, उससे मैंने देखिए कितने सारे तैयार किए हैं। इनमें भी अब फ्लावर्स आने शुरू होंगे। इनमें फ्लावर लाने के लिए ना मुझे इसमें थोड़ा सा डीएपी और पोटाश का सोल्यूशन डालना पड़ेगा। ये देखिए मैं बना के रखती हूँ, डीएपी और पोटाश इक्वल मिला के इसमें घोल के रख लिया है। और पाँच लीटर के कैन में बस एक कप पानी, आधा कप पानी ये वाला डालूंगी और पौधों को दे दूँगी। तो ये देखिए ये मेरी प्लांट्स की शॉपिंग है। और ये देखिए ये स्टेक्स लेके आई हूँ मैं, लेके नहीं आई हूँ, ये स्टेक्स मैंने ऑनलाइन मंगाए हैं। इसको ऐसे लगा देते हैं, देखिए ऐसे लगा के, और ऐसे आपका पौधा जो है जो ऐसे गिर रहा होता है उसको थोड़ा और अंदर इसको ऐसे करके, ये देखिए ये इस तरह से, ये देखिए अभी ऐसे खड़ा हो गया ना, ये गिर रहा था।
तो इस तरह से है। और एक मैं ये लाई हूँ, एस शेप वाले क्लिप्स आते हैं। ये देखिए, ये हैंगिंग, ये देखिए ऐसे हैंगिंग बास्केट इसमें टंग जाएगी। ये दस दस इंच वाले हैं, ये लॉन्ग के। ये अमेज़ोन से मंगवाए हैं मैं, ये नर्सरी से तो नहीं लाई हूँ, लेकिन चलिए शॉपिंग दिखा रही हूँ तो ये भी दिखा देती हूँ और साथ ही दिखाती हूँ आपको। देखिए ये मेरा पुराना गुलदाउदी और पॉइंटसेटिया को कैसे मैंने पेयर किया है इन प्लांट्स के साथ ग्रुप में लगाया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.